नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप अपना janm pramanpatra बना सकते हैं। अगर आपके घर में किसी बच्चे का जन्म हुआ है तो सबसे पहला काम आपने करना है कि उसका janm pramanpatra आपने बनवा लेना है। janm pramanpatra या birth certificate इसलिए भी ज़रूरी है कि जैसे ही आप कोई सरकारी काम के लिए जाएंगे तो आपके लिए janm pramanpatra चाहिए होता है। मान लीजिए आपने बच्चे का Aadhar card बनवाना है तो उसमें janm pramanpatra चाहिए होता है। जब आप बच्चे का एडमिशन कराएंगे तो उसमें birth certificate, Aadhar card दोनों ही लगते हैं, तो इसलिए आपके पास birth certificate होना ज़रूरी है। तो बिना देर किए हुए आइए शुरू करते हैं अपने वीडियो को और देखते हैं janm pramanpatra बनाने के इस पूरे प्रोसेस को। इसके लिए एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप अप्लाई करेंगे तो सिर्फ इसका एक ही पोर्टल है जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए किसी स्टेट वाइज कोई अलग साइट नहीं है, ये एक यूनिवर्सल साइट है जहां से हम किसी भी राज्य से अपना birth certificate बना सकते हैं। तो हम क्रोम में आ जाते हैं, वहाँ पर हम C R S O R G I dot G O V dot in पर आ जाते हैं। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे राइट हैंड साइड पर यहाँ पर आपने जनरल पब्लिक साइन अप पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले साइन अप कर लेते हैं, रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। यहाँ पर आपने यूज़र नेम यानी जो आप यूज़ करें तो आपका नाम यहाँ पर आ जाएगा, आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगी, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। यहाँ पर आप बच्चे के जन्म की तारीख यहाँ पर डाल दीजिएगा सिंपली। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर place of occurrence of birth या डेथ, तो हमें यहाँ पर अपना स्टेट सिलेक्ट करना है जहाँ बच्चे का जन्म हुआ है। तो यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट कर दिया, फिर डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर दीजिए, सब डिस्ट्रिक्ट या तालुका सिलेक्ट कर दीजिए, विलेज या टाउन सिलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद रजिस्ट्रेशन यूनिट यहाँ पर आपको दिखाई दी जाएगी, जो भी आपके पास हो नियर होगा वो आप इसको सिलेक्ट कर दीजिए। कैप्चा फिल करके आपने रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पॉपअप आ जाएगा, thank you for registering, please check your email to activate your user ID. तो हमें अपना ईमेल चेक करना होगा, जहाँ वहाँ पर एक आपको लिंक दिया जाएगा जिससे आप अपनी ईमेल आईडी को एक्टिवेट करेंगे, साथ ही आपको वहाँ पर यूज़र आईडी भी दे दी जाएगी। तो हम आ गए हैं अपनी ईमेल आईडी पर और यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारा यूज़र आईडी यहाँ पर दे रखा है, एक लिंक भी दे रखा है। इस लिंक पर आप क्लिक करते ही आपकी जो ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगी, एक्टिवेट हो जाएगी। इस पर सिंपली क्लिक कर दीजिए या तो कॉपी कर लीजिए, तो आप चाहें तो इसको दूसरे ब्राउज़र में ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आप ब्राउज़र में इसको पेस्ट करके एंटर करेंगे या उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर यूज़र आईडी डालनी है जो आपकी मेल पर आई हुई है। नया पासवर्ड यहाँ पर आप डाल दीजिए, कोई भी जो पासवर्ड आप देना चाहते हैं वो आप पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। नीचे आपने कैप्चा डालकर सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आप इस पेज पर आएंगे। यहाँ पर आपने यूज़र आईडी जो आपकी ईमेल पर आई है वो यूज़र आईडी डाल दीजिए, जो पासवर्ड आपने अभी क्रिएट किया है वो पासवर्ड डाल दीजिए। नीचे कैप्चा फिल करके लॉगिन पर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आप इस तरह का इंटरफेस आपके पास आ जाएगा। यहाँ पर जन्म और मृत्यु का प्रमाण पत्र बनता है, बर्थ और डेथ किसी का भी प्रमाण पत्र बना सकते हैं।
यहाँ पर देखेंगे बर्थ का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। नीचे ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करेंगे तो इस पेज पर आप आ जाएंगे। यहाँ पर आपने लैंग्वेज अपनी सिलेक्ट करनी है, इंग्लिश आ रखी है तो इंग्लिश ही रखिए। यहाँ पर आप सिलेक्ट सेकेंडरी लैंग्वेज चूज कर लेनी है। फॉर्म नंबर यहाँ पर ये आपके लिए नहीं है क्योंकि ये आपके लिए क्योंकि ये आपके लिए अभी आपने कुछ फॉर्म भरा नहीं तो आपके लिए फॉर्म नंबर नहीं होगा। यहाँ डेट आपकी ऑटोमेटिकली आ जाएगी। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर आपने जेंडर सिलेक्ट करना है, मेल या फीमेल। नीचे आएंगे, पहला नाम जो आपने रखना है वो यहाँ पर, अगर आपने अपने बच्चे का नाम रख लिया है या आप सोच रहे हैं कि कोई नाम रखना है तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। नहीं रखा है तो उसको छोड़ सकते हैं। नाम हमने यहाँ पर सोच लिया है। उसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम आप डाल दीजिए। मिडिल है तो मिडिल भी डाल सकते हैं। अगर आपके बच्चे का आधार नंबर बना है तो डाल सकते हैं। आधार नंबर तो होगा नहीं क्योंकि अभी जन्म हुआ है, तो इसलिए इसको भी आप छोड़ दीजिए। जहाँ जहाँ पर स्टार या रेड कलर का स्टार दिख रहा है वो वो आपने कंपलसरी है जो डालनी है, अदरवाइज़ जो इन पर स्टार नहीं है वो आप खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ आप डाल दीजिए। हाउस में तो सिलेक्ट कर दिया हमने, घर पर जन्म हुआ है तो पूरा एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। बिल्डिंग नंबर डालना है, हाउस नंबर, स्ट्रीट, तो ये सारी चीज़ें डिटेल डालने के बाद आपने नीचे आ जाइए। यहाँ पर बच्चे के पिता का नाम आपने डालना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम है तो मिडिल नेम और लास्ट नेम। आधार नंबर होगा पिता का तो आधार नंबर डाल दीजिए। ईमेल आईडी यहाँ पर मेंशन कर दीजिए और साथ ही यहाँ पर एक मोबाइल नंबर भी डाल दीजिए। नीचे आएंगे तो मदर के डिटेल डालनी है, मदर का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, जो भी डिटेल्स अवेलेबल है वो डाल दीजिए। आधार नंबर यहाँ पर मांगा जाएगा, आधार नंबर, ईमेल आईडी है तो डाल दीजिए, नहीं है तो उसको छोड़ दीजिए। मोबाइल नंबर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो उसको भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर ये बताया जा रहा है, आपको बताना होगा कि बच्चे का जब जन्म हुआ था तो बच्चे के माता पिता कहाँ पर थे, तो ये वो एड्रेस डाल दीजिए जहाँ पर बच्चे का जन्म हुआ तो आपका पता क्या था, वो यहाँ पर आपने पता पूरा डाल देना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस डालना है, स्थायी पता डालना है। अगर सेम ऊपर वाले एड्रेस का ही है, सेम ही है, तो यहाँ पर आप इसको टिक कर दीजिए, सेम एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। अगर चेंज है तो यहाँ पर आप टिक मत कीजिए और वो एड्रेस चेंज करके यहाँ पर भर दीजिए। इन्फॉर्मेंट इन्फॉर्मेशन पे आपने एक चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपने नाम डालना है, इधर एड्रेस आपका आ जाएगा, डिटेल्स आ जाएगी सारी, तो यहाँ पर आपने सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने स्टैटिकल इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, सांख्यिकी सूचना आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर आपने जो डिटेल मांगी गई है वो भर दीजिए। यहाँ पर यहाँ पर स्टेट आपने डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, इसमें माँ का निवास मांग रखा है तो जो माँ का निवास है वो डाल दीजिए। State, district, sub district, town या विलेज जो भी है वो यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर पिता और माता की सूचना आपने देनी है, रिलीजन देना है, आपको धर्म बताना होगा, हिंदू मुस्लिम जो भी है वो यहाँ पर आप डाल दीजिए। यहाँ पर शिक्षा का स्तर डालना है, पिता की शिक्षा कहाँ तक है, मदर की शिक्षा कहाँ तक है, वो आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फादर का व्यवसाय क्या है तो वो सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर नीचे आएंगे तो माता की एजुकेशन क्या है वो डाल दीजिए। माता हाउसवाइफ हैं तो हाउसवाइफ, या कोई काम करते हैं तो वो सिलेक्ट कर लीजिए। नीचे आएंगे तो अदर इन्फॉर्मेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको।
तो जब माँ की एज यहाँ पर आपने डालनी है, पहली शादी से मतलब इसमें मांग गया माँ की उम्र पहली शादी के समय, तो जो शादी आपकी पहली हुई है उसी में आप उम्र डाल दीजिए यहाँ पर, जब शादी हुई थी तब। यहाँ पर ये पूछा गया है कि जब बच्चे का जन्म हुआ था उस समय उनकी उम्र कितनी थी, तो वो उम्र यहाँ पर डाल दीजिए। अब तक इस बच्चे सहित माँ को ज़िंदा पैदा हुए बच्चों की संख्या, कितने बच्चे हैं उन माँ ने जन्म दिया है, तो वो यहाँ पर आप डाल दीजिए, एक या दो बच्चे जो भी हैं। Type of attention at delivery, प्रसव किस तत्वाधान में संपन्न हुआ है वो डिटेल आपने यहाँ पर डाल देनी है। परंपरागत प्रसव परिचारिका द्वारा, मतलब ट्रेडिशनल बर्थ अटेंडेंट, रिलेटिव्स और अदर्स, डॉक्टर, नर्स और ट्रेंड मिडवाइफ। तो अधिकतर आजकल डॉक्टर नर्स के अंतर्गत होते हैं, लेकिन अगर आपका घर में हुआ है तो हम, हमारे केस में ये परंपरागत तरीका है तो हम उसको सिलेक्ट कर लेंगे, लेकिन आप चाहें तो थर्ड वाले ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर डिलीवरी मेथड यहाँ पर चूज़ करना है, नॉर्मल या स्वाभाविक। यहाँ पर वज़न डालना है, बच्चे का जन्म के समय क्या वज़न था वो वज़न डाल दीजिए। कितने दिन बाद डिलीवरी हुई है, मतलब कितने दिन का गर्भाधा गर्भधारण करके रखा है माँ ने, वो यहाँ पर पूरी डिटेल आपने भरनी है। सप्ताह में आपने डालनी है तो वो यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर आपने रिपोर्टिंग फॉर्म अपलोड करना है। बर्थ रिपोर्ट का जो फॉर्म है वो आप ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं, उसको डाउनलोड करके उसको भर के उसकी फ़ोटो या स्कैन करके आप यहाँ पर उसको अपलोड कर सकते हैं। इस तरह का फॉर्म आपको मिल जाएगा ऑनलाइन। नीचे आएंगे तो यहाँ पर रिमार्क अगर कोई है तो डाल दीजिए, नहीं तो सेव कर दीजिए। सेव पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह की पूरी डिटेल्स आपके जो फॉर्म में आपने डाली है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। इसमें आप एक बार वेरीफाई कर लीजिए कि इसमें कहीं कोई करेक्शन तो नहीं है। चेक करने के बाद आपने सबमिट पर क्लिक कर देना है। कोई करेक्शन है तो एडिट करके इसको करेक्शन भी कर सकते हैं। जैसे आप सबमिट करेंगे तो इस तरह से बर्थ रिपोर्ट ओपन हो जाएगी। आपका डिटेल्स वेरीफाई होने के बाद ऑनलाइन आप अपने फॉर्म को डाउनलोड कर पाएंगे। जो रेफरेंस नंबर यहाँ पर आपको मिला है उस रेफरेंस नंबर से आप अपने जो birth certificate है इसको डाउनलोड इसको ऑनलाइन डाउनलोड कर पाएंगे। अगर फिर भी किसी कारण से आप इसको डाउनलोड करने में असमर्थ होते हैं या नहीं डाउनलोड कर पाते हैं तो नीचे आएंगे तो नीचे की तरफ एक इसमें Address दिया हुआ है। उस Address पर आपने इस फॉर्म के साथ जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अटैच करके इस Address पर भेजने हैं या इस Address पर जाकर आपको ये अपना birth certificate ले लेना है। इस तरह से आप नया birth certificate बनवा सकते हैं। इसमें ध्यान रखने वाली बात सिर्फ एक है कि अगर आपके यहाँ बच्चे का जन्म हुआ है और जन्म से लेकर अभी 21 दिन पूरे नहीं हुए हैं तो 21 दिन से पहले पहले ये प्रोसेस है जिसके द्वारा आप बच्चे का जो janm pramanpatra है या birth certificate है आप घर बैठे ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। जब उम्र ज़्यादा होता हो जाती है, जब 21 दिन से ज़्यादा हो जाती है तो इसके दो फेज़ और होते हैं एज ड्यूरेशन के हिसाब से, उसमें जो प्रोसेस है वो अलग तरीके से होगा और अलग तरह से आपका जो birth certificate है वो बनेगा। जिन बच्चों का जन्म हुआ है और अभी 21 दिन पूरे नहीं किए हैं, उन बच्चों का birth certificate कैसे अप्लाई करेंगे, आज के वीडियो में हमने ये सीखा। आज के वीडियो में हमने जन्म से लेकर 21 दिन के अंदर अंदर अगर बच्चे की आयु है तो उनका janm pramanpatra या birth certificate कैसे बनाते हैं ये सीखा। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कर सकते हैं। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।